तो फाइनली ढूंढ लिया आपने? हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Haryana board class 10 physical education Hindi medium वालों के लिए, यानी कि शारीरिक शिक्षा है, तो उसके उनके जो है आज इस वीडियो में 2 मार्क्स के और 1 मार्क्स के मतलब बेसिकली शॉर्ट क्वेश्चन सारे इस वीडियो में कवर होने वाले हैं। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL क्लास। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता देता हूं, अगर आपने क्लास 10 के बाकी सब्जेक्ट की वीडियो भी देखनी है, फिजिकल एजुकेशन के लॉन्ग क्वेश्चंस देखने हैं, 5 मार्क्स, 3 मार्क्स या फिर एमसीक्यूज की वीडियो देखनी है, सारे के जो है ना मैंने एक Playlist में डाल रखा है, इकट्ठे कर रखे सारी वीडियोस, तो डिस्क्रिप्शन में पहला ही लिंक है, उससे जाके देख सकते हो। अगर आपको ये सारे क्वेश्चन, सब कुछ जो चीज़ें हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हरियाणा बोर्ड 2023 के लिए सब कुछ लिखा हुआ चाहिए तो C C L chapter dot com Google पे सर्च करना है, यूट्यूब पे मत करने बैठ जाना, गूगल पे करना है, क्रोम वगैरह पे, वहाँ पे जाना, C C L chapter dot com search करना। उसके बाद में जो है एक वेबसाइट आएगी आपके सामने, उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के मेन्यू में जाके तुम सारे क्वेश्चन प्राप्त कर सकते हो। साथ में आपको इस वेबसाइट पे हरियाणा बोर्ड के प्रीवियस ईयर पेपर 2017, 18, 19, 20, 21, 22 ये सारे मिल जाएंगे और साथ में सैंपल पेपर भी अवेलेबल है, क्वेश्चन पेपर डिजाइन भी अवेलेबल है आपके, तो ज़रूर से चेकआउट करना, काम की वेबसाइट है। अब शुरू करते हैं यहाँ पे क्वेश्चंस को, 2 मार्क्स के क्वेश्चंस को। अब मैंने देखो वीडियो स्टार्ट करने से पहले, मतलब ये वीडियो नहीं यार, 5 मार्क्स की वीडियो जब मैंने कराई थी, उस वीडियो में मैंने बोला था कि भाई 5 नंबर के क्वेश्चंस आपको सबसे पहले करने हैं। मैंने कुछ कंसेप्ट भी बताए थे कि वो क्यों करने हैं, आपको क्या फ़ायदा मिलेगा उसका। तो पहले अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी तो पहले वो वाली वीडियो देखो, उसके बाद ये वाली वीडियो देखना, बहुत फ़ायदा मिलेगा आपको। आपका लिटरली मतलब जो टाइम है ना रिविजन का, आधा टाइम बच जाएगा, ठीक है। तो पहले वो वाली वीडियो देख लेना, ज़्यादा फायदा मिलेगा। अब वो वाली वीडियो देख ली है तो अब इस वीडियो में समझो 2 मार्क्स के क्वेश्चंस। आधुनिक ओलंपिक खेलों में कौन-कौन से इवेंट्स सम्मिलित हैं, यानी कि कौन-कौन से जो इवेंट होते हैं वो शामिल किए जाते हैं। ओलंपिक खेलों में के प्रति प्रमुख प्रतीक कौन-कौन से हैं। ओलंपिक खेलों के झंडे के बारे में बताइए। एक दो चीजें ध्यान रखना, झंडा और मसाल या ज्योति कहते हैं इसको, कई बार मसाल लिख दिया जाता है, ओलंपिक मसाल, ओलंपिक ज्योति एक ही चीज होती है, और झंडा जो है अलग है। तो झंडा पढ़ लेना अच्छे से, झंडे के बारे में क्या क्या खासियतें हैं और ज्योति के बारे में, ये पूछ ली जाती है एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा, तो इन पर थोड़ा फोकस रखना आप, ठीक है। ओलंपिक खेलों में झंडे के बारे में बताइए और इस पे एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। दोनों का आंसर सेम ही लिखना है, बट मैंने दिखाने के लिए आपको एग्जाम में ये जितने क्वेश्चन है ना, ये सारे के सारे एग्जाम्स वाले क्वेश्चन है, तो ये मैंने दिखाने के लिए एक्स्ट्रा बढ़ा रखे हैं कि भाई हाँ ऐसा भी क्वेश्चन आता है। अब मैं बता भी देता हूँ साथ में कि भाई इसका दोनों का आंसर सेम ही है, ताकि आपको गड़बड़ ना हो कि फिर दोनों को ढूंढते फिरो कहाँ मिल रहेगा। ओलंपिक ज्योति का वर्णन कीजिए या ओलंपिक मशाल का। 26 जनवरी पर नोट लिखिए, ये 3 नंबर में भी पूछा था, अभी 2 नंबर में पूछ लिया। 26 जनवरी वो दिन जब हमारे देश का, भारत का संविधान लागू किया गया था, तो उसी को हम गणतंत्र दिवस के तौर पे मनाते हैं, वही बताना आपको।
रोगी को अलग रखने से क्या अभिप्राय है कि मतलब अलग क्यों, क्यों रखते हैं, क्या फ़ायदा है? ऐच्छिक मांसपेशियों के बारे में संक्षेप में बताइए। अनैच्छिक मांसपेशियों से क्या अभिप्राय है? दोनों आपको बतानी है, दोनों आसान ही है। मतलब इनका कभी तीन नंबर के क्वेश्चंस में इनका अंतर पूछा गया था, अभी 2 marks में इनको अलग अलग से पूछ लिया गया है। ऐच्छिक मांसपेशियां वो होती है जो हमारी इच्छा से काम करती है, अनैच्छिक होती है जो हमारी इच्छा के विपरीत काम करती है। जैसे ऐच्छिक में आप कह सकते हो कि हमारे हाथ है, पैर है, वो चल रहे हैं, हमारी मर्जी से चल रहे हैं, तो वो ऐच्छिक मांसपेशियां होती है। अनैच्छिक जैसे हमारा दिल धड़क रहा है, हम सांस ले रहे हैं, अपने आप ही चले जा रहा है सारा सिस्टम, हमारा खाना है अपने आप पच रहा है, तो वो क्या होती है, वो अनैच्छिक मांसपेशियां होती हैं। उदाहरण भी दे दिए, समझा भी दिया। जो चीज़ें देखो मेरे को कुछ चीज़ें तो याद हैं, कुछ मैंने पढ़ी हैं, क्योंकि मैंने आज से पाँच छः साल पहले फिजिकल एजुकेशन एंड स्पोर्ट्स ली थी, तो वो जो स्पोर्ट्स वाला था वो डाटा ऑलमोस्ट सेम सा ही मिलता है, तो इसलिए मेरे को थोड़ा थोड़ा आइडिया है, जिनका आंसर मेरे को पता है मैं बता भी दे रहा हूँ ताकि आपको हेल्प मिले कुछ स्टूडेंट को। क्या हमारे शरीर की किसी अस्थि को गति प्रदान करने के लिए दो पेशियों को कार्य करना पड़ता है, तो वो हमको बताना है। विटामिन ई के बारे में वैसे तो मैंने बोला था सारे विटामिन कर लेना, विटामिन में एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, और यहाँ पे देखो तुम क्या क्या पूछा है। विटामिन ई के बारे में बताइए, विटामिन बी के बारे में बताइए, विटामिन सी के बारे में बताइए, उसकी कमी से होने वाली बीमारी का नाम भी बताइए। यहाँ पे थोड़ा एडिशनल चीज़ें भी पूछ ली। अब जरूरी नहीं है सिर्फ इसकी बीमारी पूछे, हो सकता है विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है। ये तीन चीज़ें विटामिन के बारे में तीन चीज़ें जरूर पढ़ लेना। एक तो इन विटामिन का क्या काम होता है, ठीक है, कौन से कहाँ कहाँ से क्या क्या इनके स्रोत होते हैं और इनकी कमी से कौन कौन सी बीमारियाँ हो जाती हैं, ये तीन चीज़ें पढ़ लेना विटामिन के बारे में। इनमें से क्वेश्चन आता ही आता है, पक्कम पक्का आता है आपका, ठीक है। विटामिन डी के बारे में लिखिए। खेलकूद के द्वारा नारी में सहनशीलता के गुण किस प्रकार उत्पन्न होते हैं? खेल महिलाओं के लिए किस प्रकार महत्वपूर्ण है? खेलकूद के द्वारा महिलाओं को क्या क्या लाभ हो सकता है, वर्णन कीजिए। किसी भी राष्ट्र के लिए खेलों का क्या महत्व है? ये सारे क्वेश्चन जो है ना मुझे पढ़ने पे ऐसे लग रहे हैं जैसे मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा दिए हैं तीन नंबर वालों में, टू नंबर वालों में, बट यहाँ पे रिपीट नहीं हुए 2 marks में, तो इसीलिए ये ऐसे बिरान से पढ़े हैं। और आप सारे करोगे तो आपके एग्जाम में मैं श्योरिटी से कह सकता हूँ आपको आपका पेपर बिल्कुल ऐसा लगेगा भाई जैसे मैंने सारा याद कर रखा है, एक भी क्वेश्चन आपको बाहर से नहीं मिलेगा। अगर आप सारे जितने क्वेश्चन मैंने प्रोवाइड कराए हैं सारे कर लेते हो तो, अगर सारे नहीं करोगे आधों को छोड़ के भाग जाओगे तो भाई उसमें मैं क्या ही कर सकता हूँ। स्पोर्ट्समैनशिप ये जो शब्द है इससे क्या अभिप्राय है, इसे कैसे विकसित किया जा सकता है? नॉकआउट टूर्नामेंट क्या है? अरे कितना आसान है भाई, इतनी बार आ चुका है। पाँच नंबर में भी आया ये क्वेश्चन, तीन नंबर में भी आया, अभी दो नंबर में भी आया है। आपको सिर्फ डायग्राम से छापना है और इसमें हमें मेन तो इसमें तो डेफिनेशन ही बतानी है, दो नंबर में छापना वापना कुछ नहीं है इसमें खास, मतलब छापना भी आसान ही है, इतना मुश्किल भी नहीं है।
लेकिन हमको डेफिनेशन पढ़नी है नॉकआउट टूर्नामेंट क्या होते हैं। जब दो टीमें लड़ती हैं, जोन सी टीम हार गई वो बाहर गई, तो वो होता है हमारा नॉकआउट टूर्नामेंट, यानी कि वो दोबारा नहीं खेल सकती। खेलकूद प्रतियोगिता मनुष्य को आगे बढ़ाने के लिए बढ़ने के लिए प्रेरित करती है, टिप्पणी लिखिए। महिलाओं को खेलकूद में भाग लेना चाहिए या नहीं, अपने तर्क दीजिए। ये क्वेश्चन अच्छे से कर लेना, कभी पाँच नंबर में पूछ रहे हैं, कभी तीन नंबर में, कभी ए, दो नंबर में, तो ऐसे चलता रहेगा ये इनका। और ये चीज़ मैंने उस वीडियो में भी बोली थी कि भाई ऐसे आता है, कभी तीन नंबर वाले को पाँच का बना दिया, पाँच वाले को तीन का, तीन वाले को दो का, या उसका हिस्सा निकाल के अलग से पूछ लिया, तो ये चलता रहता है। और तभी मैंने बोला है कि बड़े क्वेश्चन पहले करना, बाद में छोटे क्वेश्चन करना, और पहले आप वो वीडियो देखना अगर वो वाली वीडियो आपने नहीं देखी है। खेलकूद के द्वारा नारी में सहनशीलता के गुण किस प्रकार उत्पन्न होते हैं? महिलाओं को खेलों के लिए प्रोत्साहित करने के तरीके बताइए, उपाय बताइए। एथलेटिक्स में कूदने और फेंकने वाले इवेंट के नाम बताइए कि क्या-क्या फेंकते हैं हम, क्या-क्या कौन से कूदने वाले इवेंट होते हैं, उनके नाम हमको बताने हैं बस। खेलों में भाग लेने से महिलाओं का शारीरिक विकास कैसे होता है वो बताना है। खेलों में भाग लेने से महिलाओं में किन गुणों का विकास होता है, ये आपको लग रहे होंगे गिनती के है, मतलब कुछ क्वेश्चन मेरे को ऐसा लग रहा है जैसे सेम से ही आंसर लिखने पड़ेंगे हमको इनके। कोई दस बड़े और छोटे खेलों के नाम लिखिए कि छोटे खेल कौन से हैं, बड़े, दस दस नाम, दस नाम आपको बताने हैं, ठीक है। एशियाई खेलों में झंडा कैसा होता है? भौतिक वातावरण से आपका क्या मतलब है, क्या समझते हो? पर्यावरण से आप क्या समझते हो, पर्यावरण क्या होता है, ये तो बहुत आसान आसान डेफिनेशन है। वातावरण से क्या अभिप्राय है? पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? देखो वेलेजिटली इस क्वेश्चन को सिर्फ एक ही नंबर का होना चाहिए था, पर पता नहीं कहाँ से यार दो नंबर में टपक जाते हैं क्वेश्चन कभी-कभी। इसमें आपको क्या बताना है, इसमें एक तारीख बतानी है कब हम पर्यावरण दिवस मनाते हैं, बस वो तारीख बताओ, आपका आंसर हो गया। होना तो इसको एक में चाहिए था। कभी-कभी क्या होता है जब पेपर बन रहा होता है ना हमारा, तो उस टाइम पे एक आध क्वेश्चन ऊपर नीचे गलती से हो जाता है एग्जामिनर से, और उसके चलते हमको फायदा भी होता है। अब टीचर्स की वो अलग मैटर होता है कि स्कूलों में टीचर, जो हमारे स्कूल वाले टीचर है ना, वो तो नंबर देंगे एक ही इसको, लेकिन हो भले ही दो नंबर का ये, लेकिन बोर्ड में ऐसा नहीं होता। बोर्ड में अगर ये दो नंबर में डाला है तो दो ही नंबर देंगे वो, आपने एक डेट बतानी है, दो नंबर आ गए, मस्त होता है यार। बोर्ड में, बोर्ड का पेपर आसान होता है मुझे तो, स्कूल वालों के कंपेरेटिवली वो आसान लगता है। पानी साफ करने की यांत्रिक विधियों के बारे में बताइए। पानी साफ करने वाला मैंने बोला था कि भाई अच्छे से कर लेना है टॉपिक, बहुत काम का टॉपिक है, पढ़ लेना इसको अच्छे से। यांत्रिक विधियां बतानी है। रोग निवारक क्षमता या कहते हैं इसको रोग प्रतिरोधक क्षमता शक्ति, ये क्या होती है? यानी कि हमारा शरीर के अंदर कोई बीमारी जब प्रवेश करती है तो हमारा शरीर उससे लड़ने लगता है कि भाई तू कहाँ से घुसा है बेफालतू में, तो उसको पीट पीट के बाहर निकालती है, उसको मार देती है, तो उसको हम कहते हैं रोग प्रतिरोधक शक्ति या रोग निवारक क्षमता या रोग प्रतिरोधक क्षमता, अलग अलग नामों से जानते हैं, बट जो भी है एक ही चीज़ है हमारी, ठीक है।
छूत के रोग कैसे फैलते हैं? संक्रामक रोग क्या होते हैं? संक्रामक रोगों की तो डेफिनेशन अच्छे से कर लेना इनकी, मतलब बड़ा क्वेश्चन करोगे ना, लॉन्ग क्वेश्चन, तो ये तो अपने आप हो जाएंगे छुटकू छुटकू क्वेश्चन। शारीरिक शिक्षा क्या है? अच्छे भोजन से आप क्या समझते हैं? यकृत के क्या कार्य है? मतलब खाने वगैरह का जो इंजन होता है हमारा, डाइजेस्टिव सिस्टम होता है, पाचन वाला सिस्टम, तो जो भी कहते हैं यार हिंदी में, मतलब मैंने इंग्लिश में पढ़ रखा है यार, थोड़ी सी दिक्कत होती है, मतलब समझ हिंदी में रखा है, पढ़ इंग्लिश में रखा है, उल्टा सीन है मेरा भी। बट जो भी है कुछ आइडिया है कि हाँ जो ये यकृत होता है हमारा, ये मतलब खाने वाले सिस्टम के अंदर होता है, खाना पचाना वगैरह काम होता है इसका। अग्नाशय के क्या कार्य होते हैं ये भी पढ़ लेना, ये भी इसी सिस्टम का ही एक हिस्सा है साथ में, मतलब ये अलग है, ये अलग है, लेकिन इसी एक ही सिस्टम का है। उस पूरे सिस्टम को पढ़ लेना, वो पूरा सिस्टम काम का हमारा जो खाना पचाने की मशीन है ना हमारे शरीर में, कौन कौन से हिस्से हैं, कौन कौन से अंग है उसके, किन का क्या काम है, वो अच्छे से कर लेना, बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं उस पर से। त्वचा का मुख्य कार्य बताइए, त्वचा का काम क्या होता है। स्वास्थ्य के प्रमुख नियमों का उल्लेख कीजिए। स्वास्थ्य ही प्रथम पूंजी है, इस कथन से आप क्या समझते हैं? प्रदूषक किसे कहते हैं? राष्ट्रीय एकता क्या है? ये पहले आ चुका है, ये राष्ट्रीय एकता वेकता वाले तो बहुत सारे क्वेश्चन उनमें से ही निकल जाएंगे सारों के आंसर। देश के प्रति एक नागरिक के कर्तव्य लिखिए, क्या क्या कर्तव्य होने चाहिए। जैसे अब ये दो नंबर में ना, तो आपको तीन कर्तव्य बताने हैं, बस ज्यादा नहीं बताने, कहीं आप दस बारह कर्तव्य छाप के आ जाओ उधर। भारत की राष्ट्रीय एकता का मूल मंत्र क्या है? राष्ट्रीय झंडे के द्वारा हमें क्या प्रेरणा मिलती है? राष्ट्रीय ध्वज किन किन अवसरों पर फहराया जाता है? जो समारोह वगैरह होता है, फंक्शन होता है ना, राष्ट्रीय अवसर होते हैं जब उन पर फहराते जाकर। तो राष्ट्रगान के नियम बताइए, ये पहले भी आया तीन नंबर में और अभी दो नंबर में पूछ लिया। धमनियों और शिराओं में क्या अंतर होता है? हमारे शरीर में दो प्रकार का खून होता है, शुद्ध खून और अशुद्ध खून। तो जो शुद्ध खून होता है, साफ सुथरा खून, वो एक मतलब एक हिस्से में बहता है, एक टाइप की नसों में, उनको शायद से हम मतलब हिंदी में नहीं पढ़ रखा भाई मैंने, आर्टरी वेन पढ़ रखी है, तो वो वाला मैटर थोड़ा गड़बड़ है, देख लेना। एक में हमारा अच्छा खून होता है, एक में बेकार खून होता है, इनमें से वही है, ज़्यादा मतलब कॉम्प्लेक्स मैटर नहीं है इनका आंसर में। रक्त में उपस्थित प्लाज्मा के बारे में आप क्या जानते हैं? जो हमारे खून में प्लाज्मा होता है उसमें क्या समझते हो, क्या है वो? श्वसन क्रिया में फेफड़ों की भूमिका के बारे में बताइए। ये दो जो है ना, दो सिस्टम आपको अच्छे से पढ़ लेने हैं, एक तो आपका खाना पचाने वाला और एक सांस लेने वाला। ये दो के सारे अंग, सारे तरीके, जो भी उनका काम है वो सारा अच्छे से पढ़ लेना, उस टॉपिक को कर लेना पूरे को, उसमें से क्वेश्चन बहुत आते हैं। लास्ट में बताऊंगा सारी चीजें कौन कौन से टॉपिक है जो आपको बिल्कुल अच्छे से क्लियर करने हैं अपनी बुक से, जिनमें से सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, लास्ट में करेंगे वो चीजें। देशभक्ति से आप क्या समझते हैं? वायु का संगठन लिखिए, वायु मतलब किस किस चीज से बनी है, नाइट्रोजन इतनी है, ऑक्सीजन इतनी है, ये सारी चीजें हमको बतानी है। इंसुलिन क्या होता है, इसका क्या महत्व है? संतुलित आहार क्या होता है, परिभाषित करें। संतुलित आहार यानी कि वो सारा एक ऐसा भोजन जिसमें सारा कुछ हो हमारे पास में, विटामिन भी हो, मिनरल भी हो, है ना, और जो दूसरी चीजें चाहिए कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, मतलब प्रोटीन और वसा वगैरह सारी चीज़ें जिसके अंदर होती है उसको हम संतुलित आहार कहते हैं। एक संतुलित मात्रा में होनी चाहिए। लीग प्रणाली के लाभ और हानियां लिखिए। लीग प्रणाली की हानियां लिखिए। देखो ये कर लिया तो ये तो तुम आराम से कर लोगे, मजाक है ये तो दूसरे वाला इससे आगे। सफाई हमारे लिए क्यों आवश्यक है? पाचन संस्थान का संक्षेप में वर्णन कीजिए। ये पाचन सिस्टम वाला बताना हमको। पाचन संस्थान के मुख्य अंगों के नाम लिखिए। हमारा पेट होता है, यकृत होता है, आमाशय होता है, छोटी आंत, बड़ी आंत, वो नाम लिखने हैं। मुंह दांत भी इसमें ही होते हैं, सारे नाम आपको चिपका देने हैं यहाँ पे बस, ठीक है। प्रोटीन की कमी और अधिकता से होने वाली हानियां बताइए। ये देखो ये पांच नंबर में आया था। प्रोटीन क्या है, प्रोटीन की जो है प्रोटीन के कारण कमी और अधिकता से क्या क्या हानियां होती है। फिर हमसे तीन नंबर में पूछा सेम क्वेश्चन, और ये अभी ये दो नंबर में पूछ रहे हैं। दौड़े कितने प्रकार की होती हैं? ये क्या है भाई, स्वच्छ आकाश के अवयवों का वर्णन कीजिए। जोड़ कितने प्रकार के होते हैं, जोड़ कहते किसको हैं ये भी बता दो। टूर्नामेंट करवाने के लिए कौन कौन सी प्रणालियां होती हैं। बाल दिवस से क्या तात्पर्य है, यानी कि बाल दिवस के बारे में हमको बताना है, मतलब वो कब मनाते हैं, क्या होता है उस दिन, वो सारी चीजें हमको बतानी है। एड्स से क्या तात्पर्य है, एड्स एक बीमारी होती है तो उसके बारे में हमको बताना है। प्रतियोगिता से क्या तात्पर्य है, प्रतियोगिता क्या होती है। तो ये थे हमारे कुछ 2 मार्क्स के क्वेश्चन। अभी हम देखते हैं 1 मार्क्स के क्वेश्चन, यानी कि बहुत शॉर्ट क्वेश्चन। एक और चीज ध्यान रखना, अब की बार, अब की बार मतलब पहले नहीं होता था ऐसा, अब की बार बता रहा हूँ, अब की बार आपके एग्जाम में एमसीक्यूज भी आएंगे, ठीक है। पहले नहीं आते थे, मतलब 2021-22 में तो आए हैं, क्योंकि उस टाइम पे तुमको पता है कोरोना के प्रसाद बट रहे थे हर जगह पे, तो छु-, मतलब पढ़ाई हो नहीं रही थी, छुट्टियां बहुत चल रही थी, तो कुल मिला के जो है उन्होंने इजी पेपर दिया था हमको। अब की बार भी उस फॉर्मेशन को थोड़ा सा कंटिन्यू करते हुए अब की बार भी आपके पेपर में एमसीक्यू दिए जाएंगे। जो ये 1 मार्क्स के जो क्वेश्चन हम पढ़ेंगे, इनमें से जिनके आंसर 1 वर्ड में होंगे या 1-2 वर्ड के अंदर होंगे, वो एमसीक्यू बना के हमको दिए जा सकते हैं। तो इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखना, सारे क्वेश्चन कर लेना, आंसर वगैरह अपनी बुक या गाइड जहाँ से भी है देख के कर लेना इन सारे क्वेश्चन को, एक एक नंबर वालों को भी, ठीक है। एमसीक्यू बहुत सारे इनमें से भी, ये जितने क्वेश्चन है ना, इनमें से भी बहुत सारे क्वेश्चन ऑलरेडी एमसीक्यू में आ चुके हैं। एमसीक्यू की वीडियो मैंने वैसे तो अलग से बना दी है, 50-60 एमसीक्यू जो आपके एग्जाम में अब तक पूछे गए थे उनकी वीडियो भी बना दी है, बाकी इनको भी पढ़ लेना साथ में एमसीक्यू के तौर पे भी, ठीक है, अच्छे से याद करना आपको। प्रश्न नंबर 1, वायु में नाइट्रोजन कितने प्रतिशत होती है? तो आपको देखो ये चीज ध्यान रखना, वैसे तो होती 78% है, लेकिन आपकी बुक में 80% आप बोल रहे थे, आप में से कुछ स्टूडेंट ने आंसर दिया था, तो 80% भी है आपकी बुक में। अगर आपकी बुक में 80% लिखा हुआ है तो 80% ही आपको आंसर में लिखना है, ठीक है, ये चीज़ थोड़ी ध्यान रखना है इसमें। वैसे 78% होती है। अब आप देख लेना अपनी बुक में चेक कर लेना एक बार, क्योंकि बुक का डाटा अपडेट नहीं है और उसके हिसाब से ही फिर वहाँ पे आंसर चेक किए जाएंगे, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना इन डाटा वगैरह में।
वायु में सबसे अधिक प्रतिशत में कौन सी गैस होती है? वो होती है नाइट्रोजन। यहाँ पे ऊपर ही क्वेश्चन है। वर्षा द्वारा वायु का शुद्धिकरण किस प्रकार से होता है वो हमको बताना है। वायु में ऑक्सीजन कितने प्रतिशत मात्रा में होती है? वैसे तो 21 होती है, अब आपकी किताब से चेक कर लेना कितना है आपकी किताब में। मैं बता इसीलिए रहा हूँ कि किताब से चेक करने के लिए, क्योंकि भाई किताब का डाटा कई बार जो है क्यों एक्चुअली सीन बताता हूँ, पूरा पूरा मामला तुम समझोगे तो समझ में आएगा तुमको। 2004 में किताबें बनी थी एनसीईआरटी की, जो आपको किताबें पढ़ाई जा रही हैं। ये किताबें, कुछ किताबें तो अपडेट कर दी हैं, कुछ मतलब टॉपिक से पॉइंट वगैरह डाटा अपडेट किया है कुछ किताबों में, कुछ में अपडेट नहीं किया है। अब टाइम के साथ में ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, इनका स्तर तो ऊपर नीचे होता रहता है ना, तो इसीलिए किताब का जो डाटा है वो गलत हो जाता है कभी-कभी और नया डाटा अपडेट हो जाता है। हम तो इंटरनेट वगैरह पे या जहाँ भी पढ़ते हैं नया डाटा मिलता है, तो इस वजह से मैं बोल रहा हूँ किताब में क्रॉस चेक कर लेना अपना एक बार, ठीक है, कहीं फिर गलत हो जाए बेफालतू में आंसर। वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा क्या है? मतलब पूरा पढ़ लेना, वायु के पूरा संगठन पढ़ लेना कि कौन सी गैस कितने परसेंट में है। लाल बहादुर शास्त्री जी का जन्म कब हुआ था? हरी पत्तेदार सब्जियों में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो देखो हरी पत्तेदार सब्जियां जो है उनमें वैसे तो मल्टीविटामिन पाया जाता है, बहुत सारे विटामिन पाए जाते हैं। अब आपको इसके बारे में पढ़ लेना है, ये एमसीक्यू में भी आता है सेम क्वेश्चन। अब उसमें जो है ऑप्शन ही ऐसे यार, vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin E, ऐसे ऐसे नाम रख रखे। अब मल्टीविटामिन पाया जाता है, मैंने गूगल से देखा था, आप भी क्रॉस चेक कर लेना, ये देख लेना सबसे ज्यादा कौन सा मिलता है इनमें, तो उसके हिसाब से आंसर याद करना, ठीक है। विटामिन ई हमारे लिए क्यों आवश्यक है, क्यों जरूरी है विटामिन ई, वो बताना है हमको। विटामिन ए का मुख्य स्रोत क्या है, कहाँ से हमको विटामिन ए मिलता है वो बताना है। जल में घुलनशील विटामिनों के नाम बताइए, कौन कौन से विटामिन है जो पानी में घुल जाते हैं। विटामिन के की कमी से की वजह से क्या हो जाता है अगर विटामिन के हमारे शरीर में कम हो जाए। बांझपन, ये जो बीमारी है यानी कि बच्चा पैदा नहीं होता, तो ये किस विटामिन की कमी से होता है। विटामिन ए की प्राप्ति के दो स्रोत बताइए। देखो विटामिन ए का पहले भी आया था, अभी विटामिन ए का मुख्य स्रोत क्या है और यहाँ पे दो स्रोत पूछ लिए, बात एक ही है, आपको कुछ एग्जाम्पल्स याद करने हैं साथ में कि कहाँ कहाँ से कौन सा विटामिन मिलता है, ये सभी का पढ़ना है आपको। जो विटामिन वसा में घुलनशील है उनका नाम लिखिए, ये भी यही चीज है। ये देखो ये कहाँ पे गया भाई, अभी तो थोड़ी देर पहले था यार, कहाँ ये रहा देखो, जल में घुलनशील विटामिनों के नाम बताइए, या जो विटामिन वसा में, अच्छा वो जल में था क्या, sorry sorry my mistake my mistake. तो यहाँ पे जल में घुलने वाले बता दो, यहाँ पे वसा में कौन सा घुलता है, वसा में तो शायद विटामिन सी है I think so. नींबू में कौन सा विटामिन होता है, तो नींबू वाला विटामिन बता दो। रक्त को जमने में कौन सा विटामिन सहायता करता है वो बताना है हमको। तो विटामिन वाले देखो कैसे कैसे प्यारे प्यारे क्वेश्चन आ रहे हैं। रक्त को जमाने में कौन सा विटामिन सहायक होता है, ये फिर से आ गया भाई, काट दो इसको, ये मतलब देखो वैसे लिख रखा है मोस्ट इंपोर्टेंट है, फिर भी आ गया, फिर भी छूट गया भाई एक आध क्वेश्चन। सूर्य की किरणों से हमें कौन सा विटामिन प्राप्त होता है, विटामिन डी होता है शायद से।
पढ़ लेना इन सारी चीज़ों के बारे में, सारा विटामिन वाला जो टॉपिक है ना चैप्टर, वो अच्छे से कर लेना, उसमें से आता है, छोटे क्वेश्चन भी आते हैं, बड़े क्वेश्चन भी आते हैं, बहुत आता है भाई उसमें से। मलेरिया की दवाई का क्या नाम है? जो मलेरिया में हम दवाई देते हैं ना, उसका नाम बताओ। दांत और जिह्वा यानी जीभ जो होती है, ये किस संस्थान का अंग है? ये है पाचन का, पाचन वाला जो सिस्टम हमारा उसका हिस्सा है ये, जिसमें खाना पचता है हमारा। तो शुरुआत में तो यहीं से जाता है। किस दौड़ में थोड़ी थोड़ी दूर पर रुकावटें होती है, वो होती है हर्डल रेस। अभी हिंदी में पता नहीं क्या कहते हैं उसको, बाधक रेस या पता नहीं जो भी है, पढ़ लेना देख लेना क्या बोलते हैं, समझ तुम गए हो, है ना। हमारे शरीर में कुल कितनी हड्डियां होती है, इसका आंसर आपको कमेंट में बताना, मैं तुम्हारी कमेंट का इंतजार कर रहा हूं, कमेंट में बताओ भाई इसका आंसर। देखो मैंने किसी का नहीं बोला कि तुमको कमेंट करनी है, इस वाले का बताओ, क्योंकि अगर तुमको इसका नहीं आता भाई पांचवी क्लास का बच्चा भी जवाब दे देगा इसका हमारे शरीर में कितनी हड्डियां होती हैं। अगर आप इसका भी जवाब नहीं दे पा रहे तो भाई पास होना मुश्किल हो जाएगा। चलो देखते हैं किसी को पता है इसका आंसर। स्मार्ट कमेंट अपनी डाल दो कमेंट्स में। किस हड्डी को शरीर का स्तंभ कहा जाता है? शायद ये रीढ़ की हड्डी I think so, होनी तो वही चाहिए, बाकी कुछ और भी हो तो अपना चेक कर लेना एक बार। शरीर को स्वस्थ बनाए रखने के लिए कैसा भोजन करना चाहिए? वो है संतुलित आहार करना चाहिए हमको। कौन सा संस्थान हमारे शरीर पर नियंत्रण करता है? वो है नसों वाला यार, नसों वाले को देख लो क्या कहते हैं। पाचन क्रिया में कौन कौन से अंग काम करते हैं, तो उन अंगों के नाम बताने हमको बेसिकली। शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम बताइए, सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, ये कई बार पूछा है। भोजन के कौन से अवयव शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं? गेंद गुड, गेंद गड्ढा जोड़ हमारे शरीर में कहाँ पाए जाते हैं? रक्त की श्वेत कणिकाएं शरीर में क्या काम करते हैं, मतलब इनका काम क्या होता है सफेद रक्त कणिकाओं का? रक्त की लाल कणिकाएं, दोनों के बारे में पढ़ लेना। शरीर के किस भाग में उत्पन्न होती है लाल रक्त कणिकाएं, वो बताना है हमको। रोगों के वास्तविक कारण जीवाणु है, यह निष्कर्ष किसने निकाला था, किस बंदे ने ये बात बताई थी, वो हमको एक्सप्लेन करना, उसका नाम बताना बेसिकली। शरीर में रोगों से लड़ने वाली शक्ति को क्या कहते हैं? उसको कहते हैं हम रोग प्रतिरोधक शक्ति या रोग प्रतिरोधक क्षमता, ठीक है। चूहे कौन सा रोग फैलाते हैं? वो है प्लेग नाम की बीमारी। आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? आयोडीन की कमी से घेंगा रोग हो जाता है, हमारा गला सूज जाता है, मोटा सा हो जाता है ना। टाइफाइड रोग किस जीवाणु द्वारा फैलता है? मुझे याद नहीं है। कीटाणु द्वारा फैलने वाले रोगों के नाम बताइए, सॉरी कीटाणु कह रहा हूँ, कीटों के द्वारा, जो कीट पतंगे वगैरह होते हैं ना, उनसे कौन से रोग फैल जाते हैं? बीसीजी, ये जो टीका है ये कौन सी बीमारी से संबंधित है? बीसीजी का टीका कब लगता है? पढ़ा तो था मैंने बट अभी ध्यान नहीं आ रहा मुझे। तो क्विकली यार देखो, अभी ऐसा तो है नहीं मैं बोलूँगा भाई मेरे को दस मिनट दो मैं सोच के आ रहा हूँ, रुक जा रुक जा मैं आ रहा हूँ आ रहा हूँ सोच के, ऐसा नहीं करूँगा ना, मैं जल्दी जल्दी आपको बता दूंगा जो मेरे ध्यान में आएगा कि हाँ इसका आंसर ये है। बाकी अपने सारे जितने क्वेश्चन है इन सारों को, सारों के आंसर पढ़ लेना, याद कर लेना। वेबसाइट पे सारे रिटर्न में अवेलेबल है सारे क्वेश्चन, तो आपको सुविधा रहेगी, अपना बैठ के आराम से याद करो भाई। वेबसाइट पे कोई ऐसा लोड नहीं है, साइट बंद नहीं होगी तुम्हारे लिए कि हाँ लोड पड़ गया भाई बंद हो गई, हैंग हो रही है, कुछ नहीं है, मस्त चलेगी साइट। आपको बस पढ़ना है। तो आपके लिए मैंने सिर्फ आपके लिए बनाई है वेबसाइट, और आपके लिए ही मैंने ये क्वेश्चंस वेबसाइट पे लिखे ताकि आपको तकलीफें ना हो, आपको दिक्कत ना हो याद करते टाइम पे।
और वीडियो में साथ में इसीलिए समझा रहा हूँ क्योंकि कुछ स्टूडेंट को पता नहीं होता, वेबसाइट वगैरह से अवेयर नहीं है वो स्टूडेंट, तो उनके लिए मैं बताता हूँ कि यहाँ, अरे ये क्या हो गया भाई, एड ब्लॉकर कहाँ से आ गया, ये देखो क्या बेशर्मी की बात, और कहाँ से आया ये, क्या खुल गया भाई, कंप्यूटर में कुछ भी चल जाता है बीच में से, पता नहीं कहाँ से निकल आया, कंप्यूटर के अलग ही स्वैग अपने ही। चलो कोई ना, इग्नोर करना इस बात को, जो भी कुछ खुला था हमारा। अरे हम कहाँ थे, बीसीजी के टिक्के पे थे ना हम। हैजा रोग कैसे फैलता है, मलेरिया रोग किस प्रकार फैलता है, दोनों के बारे में बताना है। कोमा बेसिलिन से कौन सा रोग फैलता है, जन्म के समय लड़कियों के दिल की धड़कन प्रति मिनट कितनी होती है, ये ध्यान रखना, पढ़ लेना इसके बारे में। ओलंपिक खेलों में कबूतर छोड़ना कब बंद कर दिया गया था? ओलंपिक में महिलाओं ने पहली बार भाग कब लिया था? कब लिया था? 1900 में लिया था आई थिंक सो, जहां तक मुझे, मैंने पढ़ा था थोड़ा बहुत, तो इतना इसी के आसपास ही था। प्राचीन ओलंपिक खेलों में पहले कौन सी दौड़ थी? क्या प्राचीन ओलंपिक खेलों में महिलाएं भाग ले सकती थी? तो वो हमको बताना, मतलब हाँ या ना में जवाब देना इसका, तो कुछ खास नहीं देना। ओलंपिक एसोसिएशन की स्थापना भारत में कब हुई, तारीख बतानी है, डेट वगैरह हो। प्रथम बार किस भारतीय महिला ने ओलंपिक में कांस्य पदक जीता था? तो ये मेरे को नाम अभी ध्यान नहीं है, बट हाँ एक क्वेश्चन है हमारा आगे, उस क्वेश्चन में बता दूंगा कि किस महिला ने पहली बार कांस्य पदक जीता था हमारा, अजीब सा ही नाम है यार उसका कुछ। भारतीय महिला हॉकी टीम ने किस ओलंपिक में प्रथम बार भाग लिया था? ओलंपिक खेल कितने वर्षों के अंतराल में कराए जाते हैं? चार साल के अंतराल में, ठीक है। ओलंपिक ध्वज का रंग कैसा? ओलंपिक झंडे वाला मैंने बोला था, अच्छे से कर लेना, ओलंपिक झंडा, ओलंपिक का मसाल, सारा कुछ पढ़ लेना अच्छे से। रंगास्वामी कप, ये जो कप है ये किस खेल से संबंधित है? कप वगैरह भी देख लेना थोड़े से, कौन से कौन से खेलों से आते हैं। एशियाई खेल कितने वर्षों के बाद में कराए जाते हैं? हॉरिजॉन्टल बार का प्रयोग किस खेल में होता है? कर्ण मल्लेश्वरी, ये देखो, ये शायद यही वो नाम था आई थिंक सो, जहां तक मुझे लग रहा है ये यही वो पहली महिला थी जिसने वो पदक वगैरह जीता था शायद से। देख लेना एक बार, क्रॉस चेक कर लेना इसके बारे में, ठीक है। एमसीक्यू में भी ऐसे सिमिलर सा क्वेश्चन, तो इसीलिए मेरे को थोड़ा सा ध्यान था इस बारे में। किस खेल से संबंधित है ये खिलाड़ी? भारत में अब तक कितने एशियाई खेलों का आयोजन हुआ है अब तक में बताना हमको। रणजी ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? देखो मैं कभी-कभी आलसी हो जाता हूँ, तुम्हारे लिए मैंने उत्तर लिख दिया है, मैं आलसी हो जाता हूँ ना, क्रिकेट से, ठीक है। संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? वो हमारी फुटबॉल से, क्योंकि बार बार आ रहा था तो मैं इसको ढूंढने लगा, ये मेरे को याद था तो मैं कहा लगे हाँ तो इसका भी लिख ही देता हूँ, है ना। अब देखो भाई सारों के आंसर नहीं दूंगा, कहीं तुम सोचो सारों के आंसर चिपका दो, बता दो यार हमको, हमारी मदद हो जाएगी, तो बहुत टाइम लग जाता है यार आंसर ढूंढने में, और उसके चलते आपके बाकी सब्जेक्ट नहीं हो पाएंगे, तो इस वजह से मैं क्वेश्चंस दे रहा हूँ, आंसर आपको ढूंढ लेने हैं। प्रश्न नंबर उनसठ, संतोष ट्रॉफी प्रतियोगिता का नाम किसके नाम पर पड़ा, क्या किसने रखा? हरियाणा में प्रथम भीम अवार्ड कब शुरू किया गया? बॉबी जॉर्ज किस खेल से संबंधित है? एक चीज ध्यान रखना, ये जो है ना कुछ खिलाड़ियों के नाम अभी ट्रेंड में चल रहे हैं, मतलब कि कुछ खिलाड़ी जो फेमस खिलाड़ी है जिन्होंने ओलंपिक में या कहीं पे मेडल जीता है, जिनकी हवा बनी है ना इंडिया में, उनके नाम पढ़ लेना, वो कौन से खेल से संबंधित है। जैसे अभी भी एक खिलाड़ी था ना जिसने जैवलिन थ्रो में करा था वो।
रिकॉर्ड सब बनाया था, कुछ क्या सीन था, मतलब पंजाब या हरियाणा इधर किधर से ही था यार, अपनी साइड से ही। तो मेरे को अभी ध्यान नहीं है क्योंकि मैं खेल वगैरह में इतना इंटरेस्टेड रहता नहीं हूँ खास तौर पे। तो जो भी है इनके बारे में पढ़ लेना, जो अभी रिसेंट मेडल लेके आए उनके नाम भी देख लेना और वो कौन से खेल से संबंधित है वो भी जान लेना, ठीक है। ये पूछते हैं exams में, कभी-कभी पूछ लेते हैं, कभी-कभी नहीं पूछते, तो एक बार जानने में क्या हर्ज है, दो तीन नाम मिलेंगे तुमको, ज़्यादा नहीं मिलेंगे, तो उनका देख लेना ओलंपिक में कौन मेडल जीत के आए थे। बॉबी जॉर्ज किस खेल से संबंधित है? पीवी सिंधु ये किस खेल से संबंधित है? वॉलीबॉल, वॉलीबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं, कितने होते हैं यार, ग्यारह की बारह, मेरे को तो भूल गया, मैं खेलता ही नहीं हूँ। चलो जो खेलते हैं सबको पता होगा, तुम पढ़ रहे हो, तुमको हर बच्चे को ये जवाब पता होगा, है ना, बस मेरे को नहीं पता जो बता रहा है क्वेश्चन। <laughs> चलो कोई ना, माफ करना, ग्यारह बारह के आसपास ही है, वैसे पढ़ा था यार, पाँच छः साल में तो कुछ ही भूल जाए दिमाग से, अब यहाँ हम इतने कॉम्प्लेक्स मैटर में घुसने के बाद में तो। गीता जुत्सी ये जो है नाम, ये किस खेल से संबंधित है? सी के नायडू ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? पीवी सिंधु किस खेल से संबंधित है? मास्टर ब्लास्टर किसे कहते हैं? ये कई बार पूछा एग्जाम में, इसको पढ़ लेना क्या है मास्टर ब्लास्टर। हॉकी का जादूगर किसे कहते हैं? तो सबको याद होगा, मेजर ध्यानचंद को कहते हैं हॉकी का जादूगर। भारत की उड़न परी या ढिंग एक्सप्रेस किसे कहा जाता है? किसका नाम है मुझे नहीं पता, मैंने सुना भी नहीं कभी। खेलकूद से जातीय भेदभाव कैसे समाप्त हो जाते हैं? एम सी मैरीकॉम ये किस खेल से संबंधित है? बॉक्सिंग से है। तो साक्षी मलिक किस खेल से संबंधित है? ये भी कुश्ती वुश्ती या मतलब इनमें से ही है कोई सा खेल ऐसा ही। पहला डूरंड टूर्नामेंट भारत में कब और कहाँ आयोजित किया गया था? बैडमिंटन से जुड़ी दो खिलाड़ियों के नाम बताने हमको, बैडमिंटन खेलती है जो खिलाड़ियाँ, और खासतौर पे ध्यान रखना बैडमिंटन वाली जो ओलंपिक में खेलने जाती है ना उनका पढ़ लेना, वो ज़्यादा फायदा रहेगा तुम्हें। खेलकूद के अंतर्गत कौन कौन सी मुख्य क्रियाएं आती हैं? महिलाएं बहुत तेज क्यों नहीं दौड़ पाती? महिला और पुरुष के कोई दो मुख्य अंतर लिखिए। ये तीन नंबर में भी आया था, दो नंबर में भी आया था, एक नंबर में, मतलब भाई क्वेश्चन पढ़ो तुम, बहुत क्वेश्चन घट रहे हैं तुम्हारे। राष्ट्रीय गीत का खेलों से क्या संबंध है? राष्ट्रीय गान सबसे पहले कब गाया गया था? 1911 में गाया गया था, दिसंबर का महीना, 27 तारीख। तो शायद जहां तक मुझे याद है इतना सही कुछ था, हो सकता है मैं गलत हो तो अपना भाई चेक कर लेना एक बार, क्रॉस चेक कर लेना आंसर। मैं जो बोल रहा हूँ ना, जो मेरे को याद है वो बोल दे रहा हूँ, ठीक है, हो सकता है गड़बड़ भी हो तो पढ़ लेना अपना एक बार। वंदे मातरम प्रथम बार कब गाया गया था? इसका नहीं पता भाई बिल्कुल भी। राष्ट्रीय गीत किसने गाया था? ये राष्ट्रीय गीत गाया था, राष्ट्रीय गीत था हाँ बंकिम चंद्र चटर्जी ने। देश की एकता के प्रतीक कौन कौन से हैं? तिरंगे के तीन रंग किसके प्रतीक है? जो तीन रंग है ना हमारे झंडे में, देश के झंडे में, वो बताना है। तिरंगे के अशोक चक्कर में कितनी तिलियां हैं? कितने प्यारे प्यारे क्वेश्चन है भाई। एक ये जो चक्कर होता है ना हमारे झंडे के बीच में, वो ऐसे वाला ऐसे वाला, इसमें कितनी ये डंडियां सी हैं, तिलियां हैं, वो बतानी है हमको। राष्ट्रीय चिन्ह में कितने शेर होते हैं?
और हाँ एक और चीज़ यार वो ज़रूरी है आपके लिए, राष्ट्रीय चिन्ह जो है ना वो पढ़ लेना थोड़े से, वो छोटे क्वेश्चन आते हैं उसमें से, कभी बैल, कितने बैल है, ऊँट है, घोड़ा है, कुत्ता, बिल्ली, क्या क्या छाप रखा है उसमें, जो पूरा अशोक स्तंभ वाला जो फोटो है ना अपने ऊपर तीन शेर के मुँह बना रखे, चार एक्चुअल में शायद वो, तो मतलब चारों साइड मुँह कर रखा है उसने शेर का, और वो फिर नीचे जो है पूरा स्ट्रक्चर बना हुआ है, तो वो पूरा पढ़ लेना, उसमें क्या क्या चीज़ें हैं, कितना हिस्सा क्या है, वो उसमें से छोटे छोटे क्वेश्चन बहुत बनते हैं और एग्जाम में ज़्यादातर पूछे जा रहे हैं वो, ठीक है ना। तो इसमें हमको शेर बताने कितने शेर हैं, तीन तो हमको ही दिखते हैं यार, हो सकता है चार हो, चार ही होते होंगे शायद से प्रोबेबली। अब भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? ये सबको पता है, हॉकी है यार। हमारे राष्ट्रीय ध्वज को किस नाम से पुकारते हैं हम? राष्ट्रीय गान के रचयिता कौन है? ये है रविंद्रनाथ टैगोर। अरे ये पाँच कहाँ से आ गया? राष्ट्रीय झंडे की लंबाई चौड़ाई का अनुपात क्या है? अनुपात हमको बताना है। एड्स दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? कब हम एड्स डे मनाते हैं? एच आई वी का विस्तार लिखे, यानी कि इसके फुल फॉर्म बतानी है, H I V human human immunodeficiency virus. अब इसको हिंदी में पता नहीं क्या पढ़ते हैं, देख लेना तुम। जल की तीन अवस्थाओं के नाम लिखिए, यानी कि तीन अवस्थाएँ होती है ना सॉलिड लिक्विड गैस में, तो उनके बारे में बताना हमको। एक वाक्य में पानी की आवश्यकता के बारे में बताइए कि पानी क्यों जरूरी है। जल की कमी से चार हानियाँ लिखिए। पानी किन दो गैसों से बना होता है? आप साइंस पढ़ रहे हो, विज्ञान पढ़ते हो ना तुम लोग? हाँ पढ़ते हो भाई, ये सही कहते हो। एच टू ओ कहते हैं ना उसको, एच यानी हाइड्रोजन, ओ यानी ऑक्सीजन, तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन इन दो गैसों से मिलके बना है पानी। पानी को साफ करने के लिए किस गैस का प्रयोग करते हैं? वो है सी एल। सबको पता होगा सिंबल, साइंस पढ़ रहे हो, विज्ञान या साइंस कुछ भी पढ़ते होगे, पढ़ लिया होगा सी एल के बारे में, क्लोरीन। पृथ्वी के कितने भाग पर जल उपस्थित है? लगभग सत्तर फीसदी है। अपनी किताब में और चेक कर लेना एक बार कितना लिख रखा उन्होंने। अपनी किताब का पहला पन्ना खोलो, मतलब बिल्कुल पहला पन्ना, या किताब को पलट लो पीछे या आगे कहीं पे, तुमको एक लिखा मिलेगा N C E R T, जिस कंपनी की किताब है उसका पूरा नाम लिखो भाई। मतलब क्वेश्चन खत्म हो गए इनके पास, इनको इतने वेले वेले क्वेश्चन भी पूछने पड़ गए। खून की कमी को क्या कहते हैं? जब खून की कमी हो जाती है हम उसको, शायद एनीमिया होता है, एनीमिया नाम की बीमारी होती है उसको, उसी में क्या होता है एक्चुअल में उसको खून की जब कमी होती है ना, उस उसको हम बीमारी कह देते हैं, जिसको हम एनीमिया नाम से जानते हैं। श्वेत रक्त कणिकाओं का मुख्य कार्य क्या है? रक्त को जमाने में क्या सहायक होता है? क्या चीजें हैं जो तो जो जमाता है? रक्तचाप में के मापने वाले साधन का नाम बताइए, जो मीटर सा होता है ना जिससे हम अपना बीपी नापते हैं, वो मशीन का नाम बताना हमको। रक्त की लाल कणिकाओं की उत्पत्ति कहाँ होती है? ये फिर से आ गया यार एक नंबर वाले क्वेश्चन में। पंद्रह अगस्त क्यों मनाते हैं बताओ भाई, पंद्रह अगस्त क्यों मनाते हैं? देश आजाद हुआ था, हमारे इतने सारे देशभक्तों ने बलिदान दिया देश की आजादी के लिए, अब भी हमसे यही पूछा जा रहा है हम क्यों मनाते हैं। पूर्ण स्वस्थ व्यक्ति किसको कहते हैं? हीमोग्लोबिन का क्या काम होता है? हमारी छाती में कितनी हड्डियाँ होती हैं? अरे तुमने कमेंट नहीं करी यार अभी तक, अगर नहीं करी तो बताओ यार हमारे शरीर में कितनी हड्डियाँ होती है। छाती वाली तो चलो छोड़ो यार, तुम ढूंढोगे किताब में जाके, कुछ को तो पता होगा लेकिन बहुतों को नहीं पता है, ठीक है, पढ़ लेना किताबों में अच्छे से इनको।
जुकाम कैसे होता है? वायरस से होता है भाई, और इसी जुकाम ने मेरे को दुखी कर रखा है, इस चक्कर में वीडियो लेट हो जाती है। अब भी है भाई, मतलब एक महीना हो गया ठीक नहीं होके दे रहा ये, पता नहीं क्या क्या एक्सपेरिमेंट कर लिया मैंने अपने ऊपर ही। श्वसन क्रिया किसे कहते हैं? प्रतियोगिता प्रगति का आधार है कैसे? कितने डेसिबल से अधिक शोर ध्वनि प्रदूषण कहलाता है? प्रदूषण कितने प्रकार के होते हैं, उनके नाम भी लिखने हैं। कौन सी गैस से ओजोन परत नष्ट हो जाती है? वो है क्लोरोफ्लोरोकार्बन CFC gas से जो है ये खत्म हो जाती है। संतुलित भोजन के विभिन्न तत्व कौन से हैं? बड़ी आंत की लंबाई बताइए, पढ़ लो भाई, बड़ी आंत कितनी लंबी होती है, छोटी आंत भी पढ़ लेना साथ में लगे हाथों। खसरा किस आयु वर्ग में होता है? एक प्रमुख ग्रीन हाउस गैस का नाम बताइए, वो है CO2। पता है क्या है ये? हाँ सबको पता है भाई, कार्बन डाइऑक्साइड। किसने कहा था कि स्वास्थ्य ही प्रथम पूंजी है? ये बात फिर से, ये क्वेश्चन फिर से आ गया, पहले भी आया था अभी 1 मार्क्स में ही। वसा के कोई 4 स्रोत, घी होता है सबसे बड़ा स्रोत, तो बाकी 3 स्रोत तुम ढूंढ लो कहाँ कहाँ से मिलती है हमको वसा, क्योंकि हमें घर में भाई घी ही मिलता है खाने को, और वो उसमें ही है सबसे ज़्यादा फैट। तो दूध भी होता है, दूध में भी फैट होती है कुल मिला के, है ना। ऐसे बताने, 4 एग्जाम्पल बताने हमको। प्लाज्मा का क्या काम होता है? सत्यमेव जयते, इसका क्या अर्थ है? यानी कि सच्चाई की ही जीत होती है। चेचक रोग फैलाने वाले कारक का नाम क्या है? गैस्ट्रिक रस क्या है, इसका काम भी लिखना है साथ में। दालों से हमको क्या मिलता है? विटामिन और प्रोटीन मिलता है, खासतौर पे प्रोटीन के चक्कर में दाल खाते हैं हम। हरियाणा में शहीदी दिवस कब मनाया जाता है? डिप्थीरिया कैसे फैलता है? डीपीटी क्या है? ये मुझे नहीं ध्यान भाई, पढ़ा भी नहीं शायद, मैंने भूल जाता हूँ यार कुछ चीज़ें तो। ओजोन गैस के कारण कौन सी झिल्ली नष्ट हो जाती है वो बताना हमको। स्वस्थ रहने के लिए कौन सा आहार लेना चाहिए? संतुलित आहार लेना चाहिए। हिप्पोक्रेट्स कौन थे, कौन था? तो मुझे नहीं पता कौन था भाई, पता लगा लो इसका तुम। पाचक नली की लंबाई कितनी होती है? तो देखो ये हमारा वही है, पूरा खाना पचाने वाला सिस्टम, पूरा अच्छे से पढ़ोगे तो तुम्हारा हो जाएगा उसमें से, ठीक है। तो लंबाई बतानी है आपको। डब्ल्यू एच ओ का पूर्ण रूप यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, विश्व स्वास्थ्य संघ, ऐसा कुछ कहते होंगे इसको हिंदी में भी। डीकैथलॉन में खालिस्तान इवेंट होते हैं, उसमें होते हैं 10 इवेंट हमारे, ठीक है। तो ये थे हमारे टोटल क्वेश्चंस जो कि मैंने आपको करा दिए हैं, और वीडियो जिस जिसने लास्ट तक देखी उसको मजा आ गया होगा भाई, पढ़ने में समझ में भी आ गए होंगे। कुछ क्वेश्चन के आंसर मैंने भी आपको दे दिए हैं ताकि आपको थोड़ा कम ढूंढना पड़े। अब हाँ, लास्ट में कुछ, कुछ जरूरी सूचनाएं हैं जो कि मैंने बोला था लास्ट में बताऊंगा कौन कौन से टॉपिक हैं जो आपको आपकी किताब से याद करने हैं, अच्छे से याद करने हैं, ठीक है। तो देखो आपको विटामिन वाला टॉपिक है, विटामिन, सारे विटामिन पढ़ लेना, उनके स्रोत पढ़ लेना, उनके स्रोतों के साथ में इनकी कमी से, विटामिनों की कमी से कौन सी बीमारी होती है, सारा पढ़ लेना वो अच्छे से बिल्कुल, ठीक है।
उसके बाद में हमारे शरीर में जो हमारे संस्थान है, यानी कि अंग, मतलब जो खाना पचाने वाला सिस्टम है हमारा और सांस लेने वाला सिस्टम है, दो है, श्वसन वाला है और एक पाचन वाला है। तो इन दोनों के बारे में बिल्कुल अच्छे से क्लियर कर लेना, बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। एक टॉपिक है हमारा, महिलाओं को जो है खेलों में पार्टिसिपेट करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, वो तेज क्यों नहीं भाग सकती महिलाओं के पार्टिसिपेशन को लेके, ठीक है। एक ये टॉपिक करना अच्छे से। उसके साथ में ओलंपिक का, ओलंपिक के जो मतलब कि ओलंपिक मसाल क्या है, आधुनिक ओलंपिक खेल, प्राचीन ओलंपिक खेल, मतलब खासतौर पर आधुनिक वालों पे थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना, कब चालू हुए, कब क्या हुआ, वो चीज़ें भी साथ में पढ़ लेनी है। स्वास्थ्य के रिगार्डिंग भी बता दूं तो आपको स्वास्थ्य के तो सिंपल से प्यारे से क्वेश्चन है, लॉन्ग क्वेश्चन करोगे तो वहां से आपके क्लियर हो जाएंगे वो। और हाँ, बीमारियां जरूर कर लेना, आपकी किताब में जो चैप्टर है बीमारियों वाला उसको बिल्कुल अच्छे से कर लेना, मतलब सा-, लगभग सारी बीमारियां, ऑलमोस्ट सात आठ बीमारियों के जो क्वेश्चन है एग्जाम में आ चुके हैं, उनको देखोगे वो कर लेना, वो भी सफिशिएंट है। उनके कारण, बीमा-, कोई भी बीमारी है उसके कारण क्या है, उसके लक्षण क्या दिखते हैं, उससे हम बचाव कैसे कर सकते हैं, बचाव जरूरी है साथ में, ठीक है। पानी का जो है फिल्ट्रेशन वाला, पानी को कैसे साफ करते हैं, वो चीजें, ये कुछ टॉपिक्स थे जो आपके एग्जाम में सबसे ज्यादा पूछे जा रहे हैं। अब कुछ और टॉपिक भी होंगे एरे गैरे भी, बट जो एग्जाम्स में खासा पूछे नहीं जाते, बट ये मेन टॉपिक्स थे जो कि मैंने बता दिए हैं वीडियो के एंड में। अगर आप में से किसी ने सुने हैं अब वीडियो जो भी लास्ट तक दे रहा है, अभी के टाइम पे जो लास्ट तक दे रहा है, कमेंट में बताना भाई कि मैंने पूरी वीडियो देखी आपकी। मुझे भाई दिल से खुशी होती है कि हाँ आप पढ़ रहे हो, मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ, आप भी बिल्कुल दिल से पढ़ रहे हो, खुशी मुझे इसी में मजा आ जाता है भाई कि पढ़ रहे हो तुम, भले ही तुम शेयर करते हो, सब्सक्राइब करते हो, नहीं करते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, बस हाँ पढ़ लो भाई तुम, तुम्हारा एग्जाम बढ़िया होना चाहिए, ठीक है। All the best for your exams. चलो मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय। अरे हाँ यार वीडियो देख लेना, अगर तुमने कोई वीडियो नहीं देखी है, कहीं तुम बोलो कि सर ने वीडियो नहीं कराई, ये वीडियो लास्ट वीडियो है, आपका फिजिकल एजुकेशन पूरा कंप्लीट हो चुका है, एमसीक्यू की वीडियो, लॉन्ग क्वेश्चन की वीडियो और ये शॉर्ट क्वेश्चन की सारी वीडियोस आपकी आ चुकी है, इनसे बाहर आपको एग्जाम में नहीं मिलेगा, तो इनको अच्छे से कर लेना इन क्वेश्चंस को, ठीक है। चलो मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।